गॉइन का गोल्य देडर स्टॉंस मतलब पिथ की थेली में पथरी होना पिथ की थेली में पथरी होना बहुत कॉमन चीज है कॉमन भी इस ऊह किया है। जो लोग अवेस होते हैं उनको यूजवली 30 to 40 years की age में होती है या तो जिनको multiple pregnancies हुआ है उसमें होती है Normally हमको गॉल ब्लेडर में स्टोन है ऐसा पता कैसे चलता है Most of the time बहुत बार patient sonography करवाने गया कुछ और चीज़ की वज़ाते है और उसमें patient को मिलता है पत्री है तो क्या चिन्ता करने की जरूरत होती है नहीं गॉल ब्लेडर में स्टोन बने हैं if they are asymptomatic stone तो चिन्ता करने की जरूरत नहीं है बड़ जब भी गॉल ब्लेडर स्टोन की वज़ासे पेइन हुआ यह आपके डॉक्टर ने आपको बताया कि यह गॉल्वेडर स्टॉन की वज़ा से हुआ है तो गॉल्वेडर स्टॉन का समाधन करना बहुत ज़रूरी है गॉल्वेडर स्टॉन का अगर पेइन एक बार होता है तो दूसरी बार उसी साल में होने का चांस 42-50 परसंट जितना ज्यादा होता है नौर्मली पितकी थेली में पथरी है तब तक पेइन होगा प्राप्लम मेजर होने का चांस नहीं होता है इसका ट्रीट्वेंट क्या होता है ट्रीट्मेंट यूज़ली लेपरोस्कोपिक कॉलिसस्टेक्टमी मतलब ऑपरेशन करके गॉल्वेडर निकाल देना है स्टोन और गॉल्बेडर दोनों निकल जाएगा तो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाएगा